नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। देखो दोस्तों, बहुत दिनों से आपकी फरमाइश थी, आप मेरे से क्वेश्चंस मैसेज कर रहे थे कि सर बाजार के ऊपर आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे, आप बाजार से इतना दूर क्यों हो। मैं दूर नहीं था दोस्तों बाजार से, मैं बाजार में सिर्फ निवेश कर रहा था और वो भी कुछ चुनिंदा स्टॉक पे, कुछ चुनिंदा स्टॉक में ही निवेश कर रहा था। बाकी हर चीज से मैं दूर था बाजार से, बिल्कुल हर चीज से। ट्रेडिंग से तो बहुत पहले ही दूर हो गया था मैं, ट्रेडिंग से बहुत पहले दूर हो गया था। निफ्टी के स्टॉक हमेशा आपसे कहा बाजार में गिरावट होगी, सबसे ज्यादा असर इन निफ्टी के स्टॉक पे पड़ेगा, इनसे आप दूर रहना, दूर रहना, दूर रहना कहा था। और इसीलिए दोस्तों मैं हमेशा बाजार से दूर रहा। अभी कुछ दिन पहले कुछ और काम थे, मुझे टारगेट दिए गए थे, उन टारगेट को पूरा भी करना था एंजल ब्रोकिंग के द्वारा, डीमैट अकाउंट के टारगेट होते हैं, और वो भी काम था। लेकिन इतने टॉप लेवल पर बाजार जब साढ़े सत्रह हजार हो और इतनी तेजी से बाजार ऊपर आया है, आप जानते हैं इतनी तेजी से बाजार ऊपर आया है कि हर किसी को यह लग रहा था कि बाजार और ऊपर चला जाएगा, और ऊपर चला जाएगा। देखो जो तेजी का कारण था, मैंने कई वीडियो में आपको बता रखा है बाजार की तेजी का कारण ये लिक्विडिटी थी पर्याप्त मात्रा में लोगों के पास, सब कुछ झोंक दिया उन्होंने, जितना भी पैसा था वो बाजार में झोंक दिया, खरीद लिया साहब। मैंने कहा ना, एक समय ऐसा आएगा कि आप रिश्तेदारों तक के पैसे बाजार में लगा दोगे, इससे भी ले उससे भी ले। ऐसा नहीं है कि वो नहीं कमाएंगे, लेकिन थोड़ा सा रिस्क हो जाता है दोस्तों। साढ़े सत्रह हजार अगर इंडेक्स और वो भी इतनी तेजी के साथ बाजार ऊपर आया हो, तो ऐसे लेवल पर एक तो पहली चीज ये होती है कि निवेश से थोड़ा सा बचा जाए। मैं ज्यादातर कंपनियों में जो निवेश कर रहा था, आपने भी देखा होगा, अभी कुछ दिन पहले ही मैंने सिर्फ यूनियन बैंक आप लोगों को दिलाया, बाकी टेलीकॉम सेक्टर पे मेरा फोकस है और उसी में मैं अपना इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं। तो मैं कह रहा था दोस्तों कि बाजार इतनी तेजी से जो रिकवर वो ऊपर आया है ना, सब बाजार में हर कोई ये सोच रहा था, ऑपरेटर हो प्रमोटर हो, बेच लो अपना माल, दबा के बेच लो साहब, पता नहीं मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। पब्लिक, क्योंकि पब्लिक का एक्साइटमेंट था खरीदने पे, पब्लिक एक्साइटमेंट हो रही थी, मतलब पब्लिक ने जो पैसा कमाया था ना, पब्लिक ने अच्छा खासा पैसा कमाया। अब इसको वो और सोच रही थी कि और पैसा कमाए, और पैसा कमाए, और इसके लालच में दोस्तों वो ऐसे लेवल पर भी लोग बाग खरीदने के लिए तैयार हैं।
पता नहीं उन्हें, उन्हें बाजार के बारे में दोस्तों पता नहीं कि यहां पर सडन क्या चेंज हो जाए, एकदम क्या चीज ऐसी निगेटिव आ जाए कि बाजार धड़ाम हो जाए। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि बाजार से दूर रहो, स्पेशली निफ्टी के स्टॉक से तो भैया दूर रहो। जो मैं आपको एवरेज नहीं करा रहा था, मैंने खरीदवा तो दिए थे अपने स्टॉक, बहुत सारे स्टॉक हैं, लिस्ट अगर मैं गिनवाऊं तो मेरे ख्याल से 6-7 स्टॉक बैठ, बैठते हैं, एबीएम वगैरह है, केसर है, एलएमबी है। तो अभी एवरेज नहीं कराया है। मैं जानता था कि बाजार में गिरावट संभव है, एवरेज के पॉइंट हमें डेफिनेटली मिलेंगे। मैं दोबारा आपका पैसा लगाना नहीं चाहता था। जबरदस्ती की आप मुझसे पूछते रहते थे सर ये देखिए एसबीआई साहब मेरे ख्याल से चार सौ पैंसठ, चार सौ साठ, बासठ हो गया है, टाटा स्टील इतना हो गया। और टाटा स्टील की हालत आप कल देखिएगा एक सौ दस परसेंट, दस प्रतिशत गिरा था, पंद्रह सौ से सीधा मेरे ख्याल से बारह सौ के आसपास आ गया। बजाज फिनसर्व, बजाज फाइनेंस, ये ट्रेडिंग के स्टॉक है। सात हजार पे इन्वेस्टमेंट करोगे तो कितने शेयर आएंगे आप? एक हजार शेयर लेने, एक हजार कह रहा हूं मैं, एक शेयर भी लेने जाओगे तो सात हजार की इन्वेस्टमेंट करेगी, दस लेने जाओगे तो सत्तर हजार रुपये लेने पड़ेंगे आपको। इस बारे में सोचना चाहिए। ये जो सब ट्रेडिंग के स्टॉक है मेरे भाई, निफ्टी के स्टॉक से दूर रहो। हमेशा आपको ये कहा, सजेशन दिया कि बाजार में निफ्टी के स्टॉक से दूर रहो। दूर रहने के कारण बहुत थे दोस्तों, क्योंकि जो कोरोना काल के साइड इफेक्ट है ना, साइड इफेक्ट वो आपको जब कोरोना की जो रफ्तार है वो कम होती हुई नजर आएगी, जब सब कुछ ठीक होगा तब दिखाई देंगे। मैंने कहा ना, जब तक कोरोना है मार्केट में डर कुछ नहीं है। मार्केट में जब तक कोरोना था डर कुछ नहीं था, सब यही सोच रहे थे ये तो चलता ही रहेगा, ऐसा ही होगा, बाजार तो ऊपर जाएगा। लेकिन जब कोरोना खत्म हो गया, अब जैसे लोगों के मन से डर निकलने लगा, वैक्सीनेट हो चुके हैं छिहत्तर सतहत्तर करोड़ मेरे ख्याल से एक करोड़ के आसपास की वैक्सीनेट हो चुका है। लोगों ने लगने लगा कि अब तो वैक्सीनेट भी हो गया, अब तो कोरोना के केसेस भी कम आने लगे। और उसी समय देखिए साहब क्या हालत हो रही है बाजार की, 200 पॉइंट गिर गया है कल बाजार। मैं मॉर्निंग में वीडियो बना रहा हूं, आज का मैंने बाजार के बारे में भी देखा नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर समय दोस्तों बाहर ही रहना पड़ता है, इस वजह से मैं बाजार को ज़्यादा देख ही नहीं रहा हूं। तो 200 पॉइंट गिरा कल साहब। टाटा स्टील देखिए, हालत देखिए आप इन लोगों की, दस दस परसेंट। मेटल सेक्टर क्यों गिर रहा है? मेटल सेक्टर क्यों गिरा? आप पड़ोसी देशों के हालात पे नजर डालो, हालात देखिए पड़ोसी देशों के, श्रीलंका के हालात देखिए, चाइना के हालात देखिए। चाइना में अभी रिसेंटली एक खबर आ रही है कि वहां बड़ी-बड़ी रियलिटी कंपनियां दिवालिया होने के कगार पे हैं। ये क्या है? ये सिर्फ आपके कोरोना के साइड इफेक्ट है।
एक सीनिक कंपनी है, एंड्रावेजे कोई कंपनी है चाइना की। बाकी रियल नाम मेरे टेलीग्राम चैनल पे हैं, बगल में ग्राफ भी लगे हुए हैं, आप उनसे देख लीजिएगा। यानी कि चाइना का रियल एस्टेट मार्केट साहब दिवालिया होने के कगार पे है। वहां रियल एस्टेट कंपनियों के बाहर जो ठेकेदार थे, जो काम करते थे, उनकी साहब लंबी लंबी कतारें देखी गई हैं पेमेंट लेने वाले। एंड्रावाजे एक कंपनी है, सीनिक एक कंपनी है। रेटिंग एजेंसियों ने इनके साफ शार्पली एकदम डाउनफॉल कर दिया इन रेटिंग एजेंसियों ने। जितनी बड़ी बड़ी चाइना की रियल एस्टेट कंपनी थी सबको डाउनग्रेड कर दिया। और इसका असर विश्व के बाजारों पे आपने देखा, क्रेडिट संकट उत्पन्न होने वाला हो सकता है चाइना के अंदर। क्रेडिट संकट, ये क्रेडिट संकट क्या होता है, क्रेडिट ग्रोथ क्या होती है, ये सारी चीजें दोस्तों मैंने वीडियो के माध्यम से आपको बता रखी है। देखिए, जब कभी किसी भी देश का रियल एस्टेट सेक्टर नीचे गिरता है ना, वहां दिवालिया होने के कयास लगाए जाते हैं, तो बहुत सारे सेक्टर पे उसका फर्क पड़ता है। सीमेंट, स्टील, लेबर सबसे ज्यादा रोजगार देता है ये रियल एस्टेट सेक्टर। और रियल एस्टेट सेक्टर ही बैठ जाए तो फिर आप सोचिए जितने भी इसके को रिलेटेड सेक्टर हैं उनकी हालत क्या होगी। इसीलिए मेटल धड़ाम। सबसे ज्यादा मेटल का यूज कहां होता है? चाइना में। ग्लोबल एक्सपोजर हमारे देश की जो मेटल कंपनियां हैं, स्टील कंपनियां हैं, उनका एक्सपोजर कहां है? बाहर के देशों में। और चाइना के कारण विश्व के बाजारों में ये अफवाह फैल गई कि रियल एस्टेट चाइना का बैठ रहा है, बर्बाद होने के कगार पर है साहब। जो ये क्या कहते हैं, अपनी स्टील कंपनियां, मेटल जो कंपनियां हैं, मेटल सेक्टर है, वो साहब दबाव में आ सकता है। ताबड़तोड़ बिकवाली हुई साहब, ताबड़तोड़। टाटा स्टील एक ही दिन में दस परसेंट धड़ाम। कारण यही था, कारण दोस्तों ये था, विश्व के बाजारों को देखिए, अपने पड़ोसी देश श्रीलंका, चाइना के हालात को जानिए। चाहे श्रीलंका एक पर्यटन स्थल है, मैंने बहुत पढ़ा है उसके बारे में और टेलीग्राम चैनल पे भी आपको मैंने कई बार बताया। कोरोना के कारण पर्यटन बंद हो चुका था और साहब श्रीलंका के हालात पस्त, लंबी लंबी लाइनें लग गई साहब, आपातकाल घोषित करना पड़ा था वहां के राष्ट्रपति को। ये हालात हो रहे हैं अपने पड़ोस में चाइना के। मैंने अभी आपको रियल एस्टेट सेक्टर बताया है और श्रीलंका के मैंने हालात आपको बता दिए हैं। ये कोरोना के साइड इफेक्ट हैं, एकदम नहीं दिखेंगे। कोरोना के समय तो लोगों में पैसा था, वो पैसा उन्होंने बाजार में लगाया। कब तक लगाएगा कोई पैसा? मेरे पे कितना पैसा होगा, मैं कब तक बाजार में लगाऊंगा? एक सीमा होती है हर चीज की।
उधर से ले इधर से ले, ऐसे सत्रह हजार पे मैं अगर सबका पैसा इकट्ठा करके बाजार पे लगा दूं तो आप सोचिए कि मेरी हालत क्या होगी। आप कहते थे ना कि सर मेरे पास इतना है, मेरे पे को ग्रुप में शामिल कर लो, हमारा भी इन्वेस्टमेंट कर दो। मैंने कहा भैया इस समय थोड़ा सा रुक जाओ, रोज यही कहता था, डेली आपसे यही कहता था, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, पेशेंसली होल्ड करो। पेशेंस था ही नहीं, इंस्टेंट मनी चाहिए लोगों को, इंस्टेंट मनी एकदम। अरे भैया ये बाजार जो है, स्टॉक मार्केट जो है, इन्वेस्टमेंट का प्लेटफॉर्म है। यहाँ अगर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है थोड़ा सा सब्र के साथ, संयम के साथ रुको। आपने पैसा नहीं कमाया क्या? आपने पैसा डेफिनेटली कमाया, वो उस पैसे को बचाओ तो सही। कितनी आपके अंदर पेशेंस है, आप कितना आप उसको रोक सकते हो, ये चीज देखने वाली होती है। मैं क्यों गोल्ड में निवेश करवा रहा था आपसे? कम से कम गोल्ड आप अगर लेके आओगे फिजिकली के रूप में, घर पे रखोगे, कोई एसेट तो बनेगी आपकी। आप बाजार में पैसा कमाया, फिर साहब बाजार में ऊपर के लेवल पे फंस गए, पता चला ऊपर से के लेवल से बाजार नीचे धड़ाम हो गया, आप वहीं फंसे रहे। यानी जो कमाया था वो बाजार में फिर दोबारा से गंवा दिया। जो कमाते हो उसको कहीं दूसरी जगह निवेश करा करो, स्पेशली गोल्ड में, फिजिकली गोल्ड को लिया करो। अपने घर पे रखा हुआ तो है, जो आज 45-50 पे मिल रहा है, कल अगर वो 1.5 लाख पे मिलेगा, 1 लाख पे मिलेगा, तो सोचो आपने कितना सस्ता आज गोल्ड खरीदा है। ये आपके बच्चों के काम आएगा। निवेश करने के तरीके होते हैं। अब बहुत से लोग कह रहे थे खरीद लो टाटा स्टील, खरीद लो बजाज फाइनेंस, खरीद लो ये फलाना ढिमकाना, ऐसा हो जाएगा फलाना हो जाएगा, 18,000 में जाएंगे, डेफिनेटली जाएंगे, मैं भी कह रहा हूँ, लेकिन थोड़ी भैया गिरावट तो होने दो। 1500 पे टाटा स्टील खरीद लो, अरे भैया क्यों खरीद लो, थोड़ा सा वेट कर लो। 1200 पे मिल रहा है अभी, और थोड़ा वेट कर लो, देखना आपको ये 1000 से नीचे मिलना, दिखा दूंगा मैं टाटा स्टील आपको। तो जितना आप पेशेंसली होल्ड करके रखोगे उतना ही आप फायदे में रहोगे। विश्व के बाजारों की आप तस्वीरें देखिए, जो पैसा लगाना चाहिए। जब मान लिया मेरे पास 1 लाख रुपए है और मैंने 50,000 इस रैली में बाजार में कमाया, यानी कि जो कोरोना की रैली हुई 50,000 बाजार से कमा लिया। अब इस 50,000 को मैं क्या करता हूँ, गोल्ड में निवेश करता हूँ। मैं दोबारा इस 50 को मार्केट में नहीं लगाता, मैं 50 को गोल्ड में निवेश करके रख लेता हूँ। और 1 लाख में 1 लाख जो बचता है मेरी कैपिटल, उसमें भी बहुत थोड़ा निवेश करता हूँ, बहुत थोड़ा। एक मैनेजमेंट होता है कैश का और पोर्टफोलियो का, उसको समझने की जरूरत है। कोरोना काल में लगे साहब दबा के लोग बाग खरीदारी करने, पैसा था भैया खरीदारी कर रहे थे, मार्केट खुला हुआ था, सब चीज़ें बंद थी। मैंने कई बार आपको वीडियो के माध्यम से बता रखा है, लोगों पे पैसा था, मार्केट उन्हें अपॉर्चुनिटी दिख रही थी, उन्होंने पैसा वहां लगा दिया। कब तक लगाएंगे, कमा रहे थे साहब, लगा रहे थे, कमा रहे थे, लगा रहे थे। अब एक ऐसा लालच मन में बैठ गया कि सब कुछ फिर एकदम झोंक दिया।
और अब बाजार देखिए एकदम धड़ाम हो गया। ऐसा नहीं है बाजार ऊपर नहीं जाएगा, ये इंडियन मार्केट ऊपर जा सकता है। इंडियन में पोटेंशियल है, इंडियन में पोटेंशियल है। हमारे दो तीन चीज़ों को दबाव देखा जाएगा, दो तीन सेक्टर पे ही दबाव देखा जाएगा चाइना के कारण। एक तो मेटल सेक्टर पे आप दबाव देख सकते हैं और दूसरा आप जो क्रूड रिलेटेड है ना उस पे आप दबाव देख सकते हैं। यानी कि सबसे ज़्यादा तो हमारा देश दोस्तों निर्भर रहता है ना वो क्रूड और डिफेंस सेक्टर पे रहता है निर्भर। तो मेटल सेक्टर पे आप ज़्यादा दबाव देख सकते हैं। बैंकिंग के लिए तो बहुत कुछ हुआ है। एफडीआई का जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, जो फॉरेन पोर्टफोलियो लोग बाग हैं, एफआईआई स्पेशली, वो लोग तो ठीक ठाक सा निवेश हमारे देश में कर ही रहे हैं, उनसे तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। फॉरेक्स रिजर्व भी ठीक ठाक सा है। श्रीलंका और चाइना जैसे हालात तो नहीं होंगे, लेकिन उनके कारण साहब स्थिति ठीक भी नहीं रहेगी, यानी कि एक कंसोलिडेशन फेस में हमारा बाजार जा सकता है। तो कुल मिला के दोस्तों जो ये वीडियो बनाने का मकसद यही था कि आपको थोड़ा सा सचेत करना था। सचेत तो मैं बहुत दिन पहले से आपको करता आ रहा हूं, इसलिए चुपचाप बैठा था, इसलिए कोई कॉल नहीं दे रहा था, कोई पुट नहीं दे रहा था, कोई इन्वेस्टमेंट की कॉल नहीं थी। मुझे पता था कि जब बाजार गिरेगा मौके हमको दोबारा मिल जाएंगे। ये बाजार मौका देता है, सिर्फ मौके को तलाशना और वेट करना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम 17,500 जब बाजार चला गया वहां निवेश कर दें, पूरा पैसा वहां झोंक दें। ये जो तजुर्बा होता है ना, यही आपको सिखाता है। शांत, शीतल मन, धैर्य, ये सारी चीजें बाजार में ना आपको एक सफल इन्वेस्टर बनाएंगी। धैर्य रखिए, संयम। ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आपने पैसा लगाया तो एकदम आपको सडनली रिटर्न मिलना शुरू हो जाएंगे। बहुत से लोगों के कमेंट्स आते हैं कि सर हमने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, वो स्टॉक नीचे आ गया। यार क्या बात हो गई, आपने एफडी में अगर आप निवेश करते हो बैंक की एफडी में, तो उसमें भी थोड़ा सा धैर्य रखते हो, तो थोड़ा धैर्य रखिए, वो स्टॉक वहीं पहुंच जाएंगे, बीस-बीस परसेंट का ऊपर सर्किट मारेंगे। थोड़ा धैर्य रखिए, अभी तो एवरेज करने का पॉइंट ही नहीं है। और जब भी स्टॉक में कोई बताता हूँ एकदम दबा के माल मत बाय करा करिए। मैं एक लिमिट सीमा बताता हूँ कि मिनिमम और मैक्सिमम बताता हूँ, क्योंकि कुछ स्कोप में एवरेज के लिए भी छोड़ता हूँ, कुछ जगह में एवरेज के लिए भी छोड़ता हूँ, क्योंकि दूर की दृष्टि अगर आप बाजार में रखोगे तभी आप बाजार में कामयाब होगे। ये दूर की दृष्टि थी, मुझे लग रहा था कोरोना के साइड इफेक्ट जरूर देखने को मिलेंगे, और जैसा देखने को दोस्तों मिल रहे हैं, जैसे श्रीलंका में हालात ठीक नहीं हैं, चाइना में अब हालात धीरे-धीरे ख़राब होने लगे हैं। बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां वहाँ दिवालिया होने के कगार पे हैं। पहले IT पे देखिए चाइना ने किस तरह का मेरे ख्याल से दबाव लग, दबाव बनाया था।
वो आयात नहीं कर सकती, उसमें बहुत सारे दबाव। चाइना के अंदर जो चीज़ें चलती हैं ना, जो चाइना के अंदर घटनाक्रम होता है वो बाहर मीडिया में शो नहीं हो सकता। वहाँ के अपनी मीडिया सरकार की इजाज़त के बिना कार्य नहीं कर सकती। तो अगर बद से बदतर तस्वीर भी होगी ना तो वो भी आपको बढ़ा चढ़ा के दिखाई जाएगी। ये जो थोड़ी बहुत लीक हो जाती है खबरें, इनसे पता चलता है कि स्थिति इतनी खराब है चाइना की। डिमांड नहीं है, आप डिमांड कहां से लाओगे? लोगों पे जो पैसा था उन्होंने तो स्टॉक मार्केट में लगा दिया, पैसा बचा कहां? कैसे खरीदेंगे घर? यार बताओ मुझे, मेरे पे जो पैसा था मैंने स्टॉक मार्केट में लगा दिया, अब मेरे पे पैसा बचा ही कहाँ है कि मैं घर खरीद लूं? अब घर नहीं खरीदूंगा तो स्वाभाविक है रियल एस्टेट में मंदा तो आना ही आना है। रियल एस्टेट में मंदा आएगा तो स्टील तो नीचे आएगा ही, सीमेंट तो नीचे आएगा, रेता बजरी तो नीचे आएंगे ही, लेबर तो नीचे आएगी। सबसे ज़्यादा जो एम्प्लॉयमेंट होता है ना, रोजगार जो देता है वो रियल एस्टेट सेक्टर देता है। रियल एस्टेट से बहुत चीज़ें जुड़ी हुई होती हैं। और फिर उसके बाद साहब जो ये रियल एस्टेट कंपनियां इतना मोटा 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 कर्जा लेती हैं ना भाई बैंकों से, मकान बिक नहीं रहे, फ्लैट बिक नहीं रहे, और साहब कर्जा इतना मोटा इतना मोटा बैंकों से ले रखा है। फिर क्या होगा? ब्याज चढ़ेगा, ब्याज इतना बढ़ जाएगा वो सब पिछला पेमेंट नहीं कर पाएंगे, ब्याज उससे भी ऊपर हो जाएगा, फिर डिफॉल्ट। और यही हो रहा है चाइना में। क्या हो रहा है? डिफॉल्ट क्यों हो रहा है? कर्जा लिया हुआ था, दिया नहीं गया, ब्याज बढ़ता गया, डिफॉल्ट की कंडीशन आ गई। इसीलिए रियल एस्टेट धड़ाम। ये 2008 की बात बता रहा हूं मैं, 2008 में भी क्राइसिस जो हुआ था रियल एस्टेट में, जब डीएलएफ यूनिटेक साहब ऊपर भाग रहे थे दबा के, यूनिटेक तो साहब 500 के आसपास था, डीएलएफ 700 800 के, मैंने देखा, खुद देखा यार, तो जुबा बोलता है। और फिर क्या हालत हुई इनकी, उस रेट पे आज तक नहीं गए। यूनिटेक एक रुपए पे तो आ गया, लेकिन साहब दोबारा वो रेट उसने कभी नहीं काटे। समझना चाहिए बाजार को, सोचना चाहिए निवेश करने से पहले, धैर्य रखो। ये बाजार है मेरे भाई, यहाँ लुटते बर्बाद होते हुए मेरे ख्याल से ज़्यादा समय नहीं लगता। जितना कमाया है ना सब यहीं दे के जाओगे, अगर निवेश दूसरी जगह नहीं करोगे, अपने कैश को मैनेजमेंट नहीं करोगे, सब यहीं दे दोगे, दे दोगे सब यहीं। टाटा स्टील 1500 पे खरीदते, सब यहीं दे के जाते। और अगर ट्रेड करते तो और बुरा हाल होता है। इन्वेस्टमेंट में तो चलो माल आपके पास है 1500 रुपये में टाटा स्टील, अगर ट्रेड में लॉन्ग पोजीशन बना रखी होती ना तो हालत खराब कर देता ट्रेडर्स, वो ट्रेडर्स कह रहा हूं ऑपरेटर।
ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म नहीं है ये, ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म नहीं है। ऐसा क्या हो गया कि साहब जो कंटिन्यूसली बाजार भाग रहा था, टाटा स्टील भागे जा रहा था, भागे जा रहा था, एक ही दिन में धड़ाम। भैया एक्सपायरी पास है, एक्सपायरी पास है, मंथली एक्सपायरी है, बहुत ऊपर चला गया था, कॉल के प्रीमियम कितने बढ़ गए थे देखो, सबको एडजस्ट करना आप करेगा। वो बहाना मिल गया चाइना का, बहाना मिल गया ऑपरेटर को चाइना का। तो ट्रेडिंग से थोड़ा सा दूर रहो, ट्रेडिंग करने की कोई आवश्यकता नहीं है, इन्वेस्टमेंट करो। टाटा स्टील अगर 1500 में ले रखा है, थोड़ा सा धैर्य रखो, वो 1500 भी आएगा, 2000 भी चढ़ेगा। मर्जर नहीं हुआ है टाटा स्टील मेरे ख्याल से बीएसएल का, बहुत बड़ी कंपनी बनने वाली है। ये मर्जर की जो कहानी है ना, मैंने आपको सुना रखी, कितना भयानक परिवर्तन आएगा कि आप यकीन भी नहीं कर सकते। रेलवे में मर्जर हो रहा है, एयरपोर्ट एविएशन सेक्टर में मर्जर हो रहा है, डिफेंस में मर्जर हो रहा है, बैंकों में मर्जर हो रहा है। ये मर्जर तो अपने देश की ECONMY को 5 ट्रिलियन की तरफ लेके जा रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा साफ सपोर्ट नहीं मिल पा रहा। बस ये कोरोना ना हमारे सिर पे बैठा हुआ है, तो इन चीज़ों को समझो मेरे भाई, इन चीज़ों को जानो। मेरे ख्याल से 19-20 मिनट का ये वीडियो हो गया। वीडियो तो मैं यहाँ से 1.5 घंटे की स्पीच भी आपको दे देता, पूरा बता देता कि लंदन के बाज़ारों में क्या हुआ, क्यों साहब क्रेडिट की ये ग्रोथ क्या होती है, क्यों चाइना के बाज़ार गिरे, क्यों लंदन के बाज़ार गिरे, चाइना के बाज़ार गिरने से विश्व के बाज़ारों पे क्या असर होगा, सब कुछ घोल के पिला देता मेरे भाई। लेकिन थोड़ी से काम मुझे भी रहते हैं, वीडियो बनाने का एक समय मिलता है, बस सुबह के समय उसमें एक वीडियो बनाने की मैं कोशिश करता हूँ। तो बाज़ार में दोस्तों जल्दीबाजी कोई नहीं है, थोड़ा सा आप रुकिए, थोड़ा सा सब्र करिए। अभी एवरेज जो मैंने आपको बताया नहीं है तो एवरेज करना भी मत, क्योंकि बाज़ार अभी कुछ नहीं पता बाज़ार कितना नीचे आ सकता है। उन स्टॉक में घबराने की आवश्यकता नहीं है, जो स्टॉक मैंने आपको दिला रखे हैं वो ज़्यादा नहीं गिरेंगे। ज़्यादा जो गिरेंगे आप याद रखना, निफ्टी के स्टॉक में जो मार पड़ेगी वो दूसरे स्टॉक में नहीं पड़ेगी। होल्ड करके रखिए मेरे स्टॉक, ये गिरते हुए बाजार में भी साहब धमाल मचाएंगे, गिरते हुए बाजार में भी धमाल मचाएंगे। थोड़ी बहुत गिरावट हो जाए तो घबराना नहीं, उसका भी हथियार, उसका भी सजेशन, उसका भी साहब हमारे पास सॉल्यूशन है। हमने अभी एवरेज किया ही नहीं। एक्युमुलेशन के द्वारा जो हम बाय करते हैं उसका बेनिफिट एवरेज करने के समय काम आता है। तो आज्ञा दीजिए मुझे आज का वीडियो समाप्त करने की। बातें तो बहुत सारी करनी थी, लेकिन दोस्तों मुझे भी कहीं जाना पड़ता है, इसीलिए ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक कीजिए इंतज़ार। फाइनली आपसे नमस्कार।